नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारा YouTube channel 5G kheti Badi में। और आज हम नरमा कपास की बुआई से लेकर हार्वेस्टिंग तक व खाद, बीज, सिंचाई, निंदाई, गुड़ाई, उपज, चुगाई सभी इन टॉपिक्स पर, आठ ही टॉपिक्स पर बात करने वाले हैं। किसान भाइयों, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन अगर कपास की सही जानकारी, सही पैदावार लेना चाहते हैं तो आप वीडियो को अंत तक देखें और सभी टॉपिक्स पर अच्छी तरीके से देखें ताकि आपकी फसल, बीज, वैरायटी सब कुछ बेस्ट हो और आपको बेस्ट उपज मिले। तो सबसे पहले हम अब बात करते हैं
किसान भाइयों, अब सबसे पहले बात करते हैं कपास में आने वाली वेराइटियों की कि कौन सी कौन सी वैरायटी क्या क्या उत्पादन देती हैं, कितना उत्पादन देती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं डी सी एच बत्तीस नाइनटीन एटी थ्री में आई थी, महीन रेशे की किस्म है। और एच एट जो कि 2008 में आई थी, जल्दी पकने वाली किस्म है, 130 से 135 दिन में पक के तैयार हो जाती है और 25 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उत्पादन देती हैं। जी कोट हाई दस जो कि उन्नीस सौ छियानवे में आई थी, अधिक उत्पादन देती हैं, 30 से 35 क्विंटल प्रति हेक्टेयर का उत्पादन देती हैं। बन्नी बीटी जो कि 2001 में आई थी, महीन रेशा अच्छी गुणवत्ता वाली है जो कि 30 से 35 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उत्पादन देती है। W H H zero nine B T nineteen ninety six में आई थी जो कि महीन रेशा की अच्छी गुणवत्ता वाला कपास है, 30 से 35 क्विंटल प्रति हेक्टेयर का उत्पादन देती हैं। R C H two B T जो कि 2000 में आई थी, अधिक उत्पादन सिंचित क्षेत्रों के लिए उपयुक्त मानी जाती है। जे के एच वन जो कि उन्नीस सौ बयासी में आई थी, अधिक उत्पादन सिंचित क्षेत्रों के लिए उपयुक्त मानी जाती है। जे के एच थ्री जो कि उन्नीस सौ सत्तानवे में आई थी, जल्दी पकने वाली किस्म है और 130 से 135 दिन में पक के तैयार हो जाती है। जे के फोर दो हज़ार दो में असिंचित क्षेत्रों के लिए उपयुक्त की गई थी जो कि 18 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उत्पादन देती है। जे के फाइव जो कि 2003 में आई थी, अच्छी गुणवत्ता वाली मजबूत रेशा के साथ आई थी, 18 से 20 क्विंटल हेक्टेयर उत्पादन देती है। जवाहर ताप्ती जो कि 2002 में आई थी, रस चूसक कीटों के लिए प्रतिरोधी मानी जाती है इसे और 18 से 15 से 18 क्विंटल प्रति हेक्टेयर का उत्पादन देती है। ये कुछ वेराइटियाँ उत्पादन कम देती हैं, लेकिन ये कम सिंचित वाली और रोग प्रतिरोधक क्षमता में अधिक मानी जाती हैं, इसीलिए इन इन्हें कम पानी वाले क्षेत्रों में बोई जाती है। अब बात करते हैं बुआई के समय एवं विधि की। यदि पर्याप्त सिंचाई की सुविधा उपलब्ध हो तो कपास की फसल को मई माह में ही लगाया जा सकता है। सिंचाई की पर्याप्त उपलब्धता न होने पर मानसून की उपयुक्त होने, वर्षा होते ही कपास की फसल लगावें। कपास की फसल को मिट्टी अच्छी भूर-भूरी तैयार कर लेना चाहिए। सामान्यतः उन्नत जातियों का ढाई से तीन किलो बीज तथा संकर एवं बीटी जातियों का एक किलोग्राम बीज प्रति हेक्टेयर की बुआई के लिए उपयुक्त होता है। उन्नत जातियों में चेफुली पैंतालीस से साठ की दूरी रखी जाती है। पैंतालीस सेंटीमीटर पौधे से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी साठ सेंटीमीटर पर लगाई जाती है। भारी भूमि में लाइन से लाइन व पौधे से पौधे की दूरी साठ सेंटीमीटर दोनों में साठ साठ सेंटीमीटर रखी जाती है। तो मध्य भूमि में पौधे से पौधे की दूरी साठ सेंटीमीटर और लाइन से लाइन की दूरी पैंतालीस सेंटीमीटर रखी जाती है। मध्य व हल्की भूमि में संकर एवं बीटी जातियों में कतार से कतार एवं पौधे से पौधे के बीच की दूरी क्रमशः नब्बे से 120 सेंटीमीटर एवं 60 से 190 सेंटीमीटर रखी जाती है। अब बात करते हैं सघन खेती की। किसान भाइयों, सघन खेती में कपास की सघन खेती जो होती है वो थोड़ी अलग होती है। कई किसानों ने इसके बारे में सुना भी होगा और कई किसान इस तरह की उपज लेते भी होंगे। इसमें कतार से कतार 45 सेंटीमीटर एवं पौधे से पौधे की दूरी 15 सेंटीमीटर पर लगाए जाते हैं। इस प्रकार एक हेक्टेयर में एक लाख अड़तालीस हज़ार पौधे होते लगते हैं। बीज दर छः से आठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर रखी जाती है। इसमें 25 से 50 प्रतिशत की उपज में वृद्धि होती है। इस हेतु उपयुक्त किस्में एन एच छः सौ इक्यावन, सूरज जो कि 2002 में आई थी, P K V zero eight one, L R K इक्यावन, एन एच एच अड़तालीस B T, Jawahar Tapti, J K four, J K five आदि वेराइटियाँ मानी जाती है इस सघन विधि के लिए। सघन विधि में पौधों की मोटाई कम होती है, इसीलिए उन्हें पास-पास लगाया जाता है। पंद्रह से पैंतालीस सेंटीमीटर पर लगाया जाता है। और जिन पौधों की वैरायटी, बड़े पौधों की वैरायटी होती है, उन्हें दूर दूर लगाया जाता है। अब बात करते हैं किसान भाइयों खाद एवं उर्वरक की।
किसान भाइयों, उन्नत वैरायटी में नत्रजन 80 से 120 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से डालना चाहिए। फास्फोरस 40 से 60 किलो डालना चाहिए प्रति हेक्टेयर और पोटास 20 से 30 किलो प्रति हेक्टेयर डालना चाहिए और गंधक 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर उन्नत वैरायटियों में डालना चाहिए। और अगर संकर वैरायटी की बात करें तो संकर वैरायटी में डेढ़ क्विंटल नत्रजन की आवश्यकता होती है, फास्फोरस पिचहत्तर किलो की आवश्यकता होती है, पोटास 40 किलो की आवश्यकता होती है, गंधक 25 किलो ही आवश्यक होता है। कुल मिला के किसान भाइयों, संकर मक्की, संकर बीज में खाद की अधिक आवश्यकता होती है, उन्नत वैरायटियों में खाद की कम आवश्यकता होती है। अब बात करते हैं इस खाद का कब उपयोग करना चाहिए। तो नत्रजन जो खाद होता है उसका पंद्रह प्रतिशत बुआई के समय, एक चौथाई तीस दिन बाद, दूसरा चौथाई साठ दिन बाद, तीसरा चौथाई नब्बे दिन बाद व चौथा चौथाई एक सौ बीस दिन पर दिया जाता है। अब बात करते हैं फास्फोरस की, तो फास्फोरस आधा बुआई के समय एवं बाकी साठ दिन बाद दिया जाता है। पोटास भी इसी तरह आधा बुआई के समय और बाकी साठ दिन बाद दिया जाता है, जबकि गंधक बुआई के समय ही दिया जाता है, बाद में गंधक नहीं दिया जा सकता। उपलब्ध होने पर अच्छी तरह से पकी हुई गोबर की खाद कंपोस्ट सात से आठ टन प्रति हेक्टेयर या बीस से पच्चीस गाड़ी अवश्य देना चाहिए, क्योंकि इससे फसल की पैदावार बढ़ती है और सबसे अहम खाद यही होता है कि ज़रूरी होता है कि खेत में गोबर का खाद हो। बुआई के समय एक हेक्टेयर के लिए लगने वाले बीज को 500 ग्राम एजोस्पाइरिलम एवं 500 ग्राम पीएसबी से भी उपचारित कर सकते हैं, जिससे 20 किलोग्राम नत्रजन एवं 10 किलोग्राम स्फुर की बचत होगी। बोनी के बाद उर्वरक को कॉलम पद्धति से देना चाहिए। इस पद्धति से पौधे के घेरे परिधि पर 15 सेंटीमीटर गहरे गड्ढे सब्बल बनाकर उसमें प्रति पौधे को दिया जाने वाला उर्वरक डालते हैं व मिट्टी से बंद कर देते हैं। अब बात करते हैं निंदाई गुड़ाई एवं खरपतवार नियंत्रण की। पहली निंदाई गुड़ाई अंकुरन के 15 से 20 दिन के अंदर कोलपा या डोरा चलाकर करना चाहिए। खरपतवार नाशकों में पायरेटोब्रेक सोडियम डेढ़ सात सौ पचास ग्राम हेक्टेयर या फ्लूक्लोरिन पेंडामेथिलिन एक किलोग्राम सक्रिय तत्व को बुआई पूर्व उपयोग किया जा सकता है। अब बात करते हैं सिंचाई की। एकांतर कतार पद्धति छोड़ पद, पद्धति अपनाकर सिंचाई जल की बचत करें। बाद वाली सिंचाइयाँ हल्की करें। अधिक सिंचाई से पौधे के आसपास आर्द्रता बढ़ती है व मौसम गर्म रहा तो कीट एवं रोगों के प्रभाव की संभावना बढ़ती है। सिंचाई की क्रांतिक अवस्थाएँ। सिम्पोडिया शाखाएँ निकलने की अवस्था एवं 45 से 50 दिन फूल पूड़ी बनने की अवस्था। फूल व एवं फल बनने की अवस्था पिचहत्तर से पिचासी दिन। अधिकतम घेटों की अवस्था पचानवे से 105 दिन। घेरे वृद्धि एवं खुलने की अवस्था 115 से 125 दिन। टपक सिंचाई से जल की बचत कैसे करें? टपक सिंचाई एक महत्वपूर्ण सिंचाई साधन है। यह बिजली, मेहनत और लगभग सत्तर प्रतिशत सिंचाई जल की बचत करता है। टपक सिंचाई को तीन दिन में एक बार चलान, चलाया जाना चाहिए। टपक सिंचाई की सहायता से पौधों को घुलनशील खाद एवं कीटनाशक की आपूर्ति की जा सकती है। प्रत्येक पौधे को उचित ढंग से पर्याप्त जल व उर्वरक उपलब्ध होने के कारण उपज में वृद्धि होती है। अब बात करते हैं किसान भाइयों उपज की। देसी उन्नत प्रजातियों की चुनाई प्रायः नवंबर से जनवरी फरवरी तक, संकर जातियों की अक्टूबर नवंबर से दिसंबर जनवरी तक तथा बीटी किस्मों की चुनाई अक्टूबर से दिसंबर तक की जाती है। कहीं कहीं बीटी किस्मों की चुनाई जनवरी फरवरी तक भी होती है। देसी उन्नत किस्मों से 10 से 15 क्विंटल प्रति हेक्टेयर, संकर किस्मों से 13 से 18 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तथा बीटी किस्मों से 15 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक औसत उपज प्राप्त होती है। कपास की चुनाई के समय रखने वाली सावधानियाँ। कपास की चुनाई प्राय ओस सूखन के बाद ही करनी चाहिए। अविकसित अधखिले या गीले घेटों की चुनाई नहीं करनी चाहिए। चुनाई करते समय कपास के साथ सूखी पत्तियाँ, डंठल, मिट्टी इत्यादि नहीं आना चाहिए। चुनाई पश्चात कपास को धूप में सुखा लेना चाहिए, क्योंकि अधिक नमी से कपास में रुई तथा बीज दोनों की गुणवत्ता में कमी आती है। कपास को सुखाकर ही भंडारित करें, क्योंकि नमी होने पर कपास पीला पड़ जाएगा व फफूंद भी लग सकती है। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। कपास की हमने A to Z पूरी जानकारी देने की कोशिश की है। कपास बुआई से लेकर हार्वेस्टिंग तक पूरी जानकारी दी है। और अगर आपको इससे जुड़ी कोई और जानकारी, दवाई या किसी भी बारे में कोई भी जानकारी अगर प्राप्त करनी हो तो हम आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, कॉन्टेक्ट नंबर भी दे सकते हैं या मैसेज भी कर सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे आपको आपके सवालों का जवाब देने के लिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।